हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। मैं योगेंद्र तिवारी स्वागत करता हूं आप सभी का result guru परिवार में। प्यारे दोस्तों, आप सभी के लोगों के लिए आज का दिन बहुत खास है, क्योंकि आज के दिन उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी तक का अपना सबसे बड़ा budget प्रस्तुत किया है, जिसमें आप देखेंगे जहां एक तरफ शिक्षा पर काम करने के लिए बात की गई है, दूसरे वहां पर इंफ्रा को डेवलपमेंट करने के लिए बात की गई है, साथ ही साथ हमारे यहाँ पर्यटन को किस तरीके से विकास किया जाए इस पर भी खासा जोर दिया गया है। ग्राम पंचायतों में लाइब्रेरी की स्थापना किस तरीके से की जाए, सोलर परियोजनाओं को कैसे और, और तेज गति से आगे बढ़ाया जाए, सारे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मैं योगेंद्र तिवारी आप सभी के बीच में उपस्थित हूं। तो आइए प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम जान लेते हैं budget होता क्या है। तो budget क्या है? आय और व्यय का लेखा जोखा ही क्या होता है budget. जितना आप पैसा कमाते हैं वो और जितना आप खर्च करते हैं उसी से तुलना की जाती है कि आप फायदे में हैं कि नुकसान में हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहले सरकार का ये मामला कहां तक पहुंचता है, कितना वो पैसा कमाती है और कितना खर्च करती है अपने जनता पर। तो प्यारे दोस्तों, अगर हम सरकार की कमाई की बात करेंगे तो सरकार के पास जो सबसे ज्यादा पैसा कमाने के लिए आ रहा है, देखिएगा वो स्वयं का जो इसका कर है वो 36.5% इससे पैसा कमा लेती है, ठीक। इसमें आप देखिएगा, और साथ ही साथ 24.2% जो केंद्र सरकार में इसका हिस्सा है उत्तर प्रदेश का, उसमें एक कमा रहा है, ठीक। तो सबसे बड़ी इनकम क्या है? स्वयं का कर इसका है छत्तीस, साढ़े छत्तीस परसेंट और लगभग 24.2% केंद्र सरकार में इसकी हिस्सेदारी। कुछ और प्राप्तियां भी कर के अलावा 3.9% ये प्राप्त करते हैं। और ऋण से कितना प्राप्त करते हैं, मेन चीज ये है, जैसे कि अभी इन्वेस्टर समिट लखनऊ में आयोजित की गई, तो हम क्या कर रहे हैं, उद्योगपतियों को अपने यहाँ बुला रहे हैं कि आप आइए और हमारे यहाँ रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाइए। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, ऋण भी ले रहे हैं, अगर हमें आवश्यकता पड़ेगी तो, तो 13.1% हम ऋण से कामकाज अपना चलाएंगे। ये तो है कि कितनी हम कमाई कर रहे हैं। प्राप्तियां अगर आप व्यय को देखेंगे कितना हम व्यय कर रहे हैं, तो सबसे ज्यादा जो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट खर्चा करने वाली है वो साढ़े बीस परसेंट, बीस दशमलव पांच परसेंट पूंजीगत व्यय पर खर्च करेगी। पूंजीगत व्यय क्या होता है? ऐसा इन्वेस्टमेंट जो पूंजी निर्माण के लिए किया जा रहा है, जिससे राज्य सरकार भविष्य में पैसा कमाएगी, ठीक है, उसे पूंजीगत व्यय कहते हैं। सबसे ज्यादा ये पूंजीगत व्यय पर खर्च करेगी। एक बहुत बड़ा हिस्सा budget का प्यारे दोस्तों 13.1% सरकारी लोगों को, सरकारी जो एम्प्लॉयज हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, उनको वेतन देने के लिए खर्च किया जा रहा है, ठीक है ना। ये बात सबसे बड़ी बात याद रखिएगा। कुल मिला के जितना हमने कर्जा लिया है उसको अगर आप देखेंगे तो 3.7% हिस्सेदारी हम उसको अदा करने में जमा कर रहे हैं, 3.7%, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार 3.8% अलग-अलग चीजों पर सब्सिडी देकर अपने टोटल इनकम का खर्च करेगी, ठीक। अगर आप बड़े अनाउंसमेंट देखेंगे आज तो एयरपोर्ट के लिए 10 बड़ी अनाउंसमेंट आप सभी को बता देता हूं, ठीक।
एयरपोर्ट में दो तरीके की चीजें हैं, एक तो इंटरनेशनल बेसिस पर उड़ानों को शुरू किया जाए, दूसरा जो राष्ट्रीय स्तर पर उड़ान है उसका विस्तार किया जाए। तो दोनों पर गवर्नमेंट ने बात कही कि हम करेंगे, ठीक। इन्होंने कहा कि पांच हम राष्ट्रीय स्तर के उड़ा उड़ानें चलाएंगे और सोलह क्या करेंगे, घरेलू उड़ानों को हम चलाएंगे, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक। और बहुत बड़ी चीजों के बारे में अगर हम बात करें तो एक बहुत बड़ी चीज इसमें जो आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए या आपके आयोग के एग्जाम्स के लिए जरूरी है, वो सौ करोड़ रुपए से वाराणसी और गोरखपुर में मेट्रो का निर्माण किया जाएगा। ये सबसे महत्वपूर्ण चीज है, इसको याद में रखिएगा, ठीक है प्यारे दोस्तों। साथ ही साथ आप बहुत सारी चीजें देखेंगे, आगरा मेट्रो पर बल दिया जा रहा है इसको बनाने के लिए। अलग से देखिएगा पांच सौ पचासी करोड़ क्या किया जा रहा है, कानपुर मेट्रो को दिया जा रहा है। सौ करोड़ रुपए से वाराणसी और गोरखपुर में मेट्रो बनाई ही जा रही है। और एक चीज, Meerut corridor regional rapid transit system परियोजना में तेरह सौ छह करोड़ रुपए का सरकार ने इन्वेस्टमेंट करने का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। यूपी में नौ एयरपोर्ट से उड़ान संचालित होंगी, इससे अस्सी शहर क्या किए जाएंगे, कवर किए जाएंगे। आप जानते हैं जेवर एयरपोर्ट यूपी में बढ़ रहा है, जो कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। तो बड़े-बड़े इसलिए इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं जिससे हमारे यहाँ क्या हो, विकास को गति मिले। नेक्स्ट देखते हैं प्यारे दोस्तों, इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या दस बड़ी चीजें होने वाली हैं, इनको भी देख लेते हैं। आइए देखिएगा, कह रहे हैं औद्योगिक क्लस्टर हम बनाने जा रहे हैं। कहां पर? पूर्वांचल और बुंदेलखंड के हिस्से में औद्योगिक क्लस्टर के निर्माण की बात कही जा रही है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखेंगे तो गोरखपुर पूर्वांचल लिंक, गोरखपुर को पूर्वांचल से जोड़ने के लिए लिंक का काम लगभग लगभग छप्पन परसेंट पूरा हो चुका है। मतलब यह है कि ये दो हज़ार चौबीस तक हो सकता है कंप्लीट हो जाए, ठीक है। ये महत्वपूर्ण चीजें हैं प्यारे दोस्तों जो आप सभी लोगों के लिए नई चीज की जा रही है। दो सौ पैंतीस करोड़ रुपए से झांसी और चित्रकूट लिंक एक्सप्रेसवे को लॉन्च किया जा रहा है, इंपॉर्टेंट है। ग्रीन कॉरिडोर पर हम सबसे ज्यादा बल दे रहे हैं, ये आप सभी लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे दोस्तों। देखिएगा, टूरिज्म के लिए, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक हज़ार चौबीस किलोमीटर लंबी पचहत्तर नई सड़कें बनाई जाएंगी। पचहत्तर कितनी? पचहत्तर नई सड़कें बनाई जाएंगी जिससे पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके। आगे आप देख लीजिए सभी लोग कि हेल्थ के क्षेत्र में सरकार क्या कर रही है, तो हर जिले में क्या कर रही है, एक मेडिकल कॉलेज इसने पहले अनाउंस कर दिया है, जिनमें से पैंतालीस जिलों का कामकाज पूरा हो चुका है, ठीक। मामला समझ में आ रहा? हर जिले में मेडिकल कॉलेज बनाने का इसने लक्ष्य रखा है, यह बात महत्वपूर्ण है। दूसरी महत्वपूर्ण बात सभी लोग ध्यान में रखिएगा, जो आप सभी लोगों के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, कह रहे हैं कैंसर जो कि सबसे ज्यादा गांव में लोगों को परेशान करता है, उसके लिए सरकार ने सौ करोड़ रुपए का प्रस्ताव रखा है। सौ करोड़ रुपए कैंसर के लिए इसमें लगाए जाएंगे और सौ करोड़ से ही सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में उपकरण मुहैया कराए जाएंगे। कई बार क्या होता है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लोग जाते हैं इलाज के लिए, लेकिन वहां पर प्रॉपर तरीके से इक्विपमेंट्स नहीं है, जिसके कारण दिक्कत हो जाती है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिएगा प्यारे दोस्तों, उच्च शिक्षा के लिए अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने की फंडिंग की है, तो ये भी आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं। विंध्याचल धाम में एक महत्वपूर्ण मां विंध्यवासिनी राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहां पर? विंध्याचल धाम मंडल में प्यारे दोस्तों मां विंध्यवासिनी राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। इसके लिए प्यारे दोस्तों याद रखिएगा महत्वपूर्ण सरकार ने budget में बात कही। दूसरी बात, देवी पाटन मंडल में क्या मां पाटेश्वरी देवी राज्य विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। इसके लिए 50 करोड़ रुपए इन्होंने दिया है। इस विश्वविद्यालय के लिए 50 करोड़ रुपए ये इन्होंने दिया है। ये पहले से विद्यालय है, ठीक है ना, याद रखिएगा। मुरादाबाद मंडल में राज्य विश्वविद्यालय के लिए 50 करोड़ रुपए प्रस्तावित है, ठीक। आप सोचिए कि राज्य में विश्वविद्यालयों के विकास के लिए सरकार फंडिंग कर रही है, जिससे वहां पर बच्चों को समुचित इंफ्रा मुहैया कराया जा सके। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो आपके लिए पेपर के लिए महत्वपूर्ण है, 300 करोड़ रुपए सरकार ने दिए हैं। किसके लिए? ग्राम पंचायतों एवं वार्ड स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी को बनाने के लिए। कह रहे हैं हम गांव में डिजिटल लाइब्रेरी विकसित करेंगे। लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है सरकार जो पैसा दे रही है वो लोगों तक कब तक किस हिसाब से पहुंचेगा, क्योंकि हमने जितनी भी चीजें आज तक गांव तक पहुंचाई वो आज तक गांव तक नहीं पहुंची, सिर्फ डायरेक्ट बेनिफिट जितनी ट्रांसफर्स होते हैं उनको छोड़कर। समझ आ रही बात? तो ये बहुत बड़ी चीज होगी, ये चुनौती है सरकार के लिए कि कैसे हम डिजिटल चीजों को, डिजिटल लाइब्रेरी जैसे हो गया या प्यारे दोस्तों जैसे ब्रॉडबैंड से कनेक्ट किया जा रहा है, वो सब चीजें ग्राम पंचायतों को आधुनिकीकरण से जोड़ना कैसे वो की चीज की जाएगी, वो आगे की मुख्य चुनौतियां होगी, ठीक है ना। आगे देखिएगा प्यारे दोस्तों, कह रहे हैं केजीएमयू को भी रैंकिंग में ए प्लस की सुरक्षा, एक ए प्लस रैंकिंग प्राप्त हुई नेट रैंकिंग में, ध्यान में रखिएगा। लखनऊ एवं गोरखपुर विश्वविद्यालय को ए प्लस श्रेणी प्राप्त हुई है, ये आपसे पूछा जा सकता है नेट रैंकिंग में, ठीक है ना। और देखिए भाई, मदन मोहन मालवीय तकनीकी विश्वविद्यालय में को कानपुर को ए श्रेणी प्राप्त हुई है, कानपुर कृषि विश्वविद्यालय को नेट रैंकिंग प्रदान की गई है। इसका मतलब यह है कि इनफे इंफ्रा पर और जोर दिया जाएगा। देखिएगा लॉ एवं आर्डर मतलब कानून और व्यवस्था के लिए क्या इन्होंने प्रावधान किया है। देखिए भाई, कह रहे हैं चोरी की घटनाओं में कमी आ गई है, ठीक है ना, माफिया उत्तर प्रदेश छोड़कर भाग रहे हैं। और क्या कह रहे हैं, यूपी के 1531 थानों में साइबर हेल्प डेस्क बनाई जाएगी, क्योंकि एटीएम से पैसा चोरी हो जा रहा, फोन का पिन कोड आपका पता करके पैसा निकाल रहे हैं, तो इन्हें क्या कहते हैं साइबर क्राइम। इसके प्रति पुलिस वालों को थोड़ा जागरूक करने के लिए उनको भी ट्रेनिंग दी जाएगी। एक चीज सबसे महत्वपूर्ण है, एक हजार करोड़ रुपए लगाएंगे पुलिस वालों के घरों के निर्माण के लिए, जो पुलिस पुलिस जो पुलिसिंग करते हैं उनके रहने के लिए, जिससे समुचित व्यवस्था की जा सके। नेक्स्ट देखिएगा, बिजली के लिए budget में क्या प्रावधान किया गया है प्यारे दोस्तों, तो पंद्रह करोड़ रुपए से बुंदेलखंड में सौर ऊर्जा परियोजना ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर टू बनाया जाएगा। महत्वपूर्ण है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे दोस्तों, इसको याद में रखिएगा सभी लोग। दूसरी बात क्या करें, 1500 करोड़ रुपए से नलकूप उपभोक्ताओं को 100 परसेंट छूट देने की घोषणा की गई है। जो नलकूप उपभोक्ता हैं, ट्यूबवेल चलाते हैं, उनको बिजली पर क्या की जाएगी? 100 परसेंट छूट दी जाएगी। पहले 50 परसेंट ये छूट थी, ठीक है ना, इसको याद में रखिएगा, आप सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए और क्या कह रहे हैं, यूपी के लघु एवं सीमांत किसानों को सिंचाई के लिए उनतीस हजार छह सौ बावन करोड़ रुपए अनुदान सोलर पंप दिए जाएंगे। तो अगर आप किसान हैं, सोलर पंप लगवाते हैं तो आपको सरकार क्या देगी? छूट देगी। दूसरी बात, तीन दशमलव एक जीरो लाख करोड़ रुपए सोलर स्ट्रीट संयंत्र गांव की सड़कों पर लगाए जाएंगे, गांव की सड़कों पर जिससे उजाला रहे। अब ये पैसा देखना है कि इसको प्रधान और बीडीओ मिलकर खा जाते हैं कि ये गांव में वास्तव में ये काम होता है। ये चुनौती है भाई। बिजली के लिए सबसे बड़ी दस योजनाओं की घोषणा हो चुकी है, महत्वपूर्ण है, मैंने इसके बारे में बता दिया, ठीक है। तो इसी तरीके की जानकारी के लिए सभी लोग हमारे साथ जुड़े रहें और पढ़ते रहें Result Guru पर। Result Guru आप सभी लोगों के लिए चौबीसों घंटे क्लासेस देता है। इसके लिए आप सभी लोग हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं Result Guru live क्लासेस के नाम से, जहां पर आप सभी को मॉक टेस्ट विभिन्न प्रकार के मिलेंगे, चाहे जिस परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो। पंद्रह सौ से अधिक एग्जाम्स के लिए हम तैयारी करवाते हैं। यहाँ पर डेली Result Guru गैजेट आपको प्रदान किया जाता है, जो कि आपको दिन प्रतिदिन की ऐतिहासिक एवं भौगोलिक जितनी घटनाएं हैं सभी से रूबरू करवाता है। तो प्यारे दोस्तों, सभी लोग पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, अपनी तैयारी को धारदार तरीके से आगे बढ़ाते रहिए। आपकी भविष्य की शुभकामनाओं सहित जितनी परीक्षाएं हैं आप उसमें समुचित अंक प्राप्त करें और सफल हों तेजी से। मैं लेता हूं आप सभी से विदा। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, शुक्रिया, जय हिंद।